नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, आज हम हिमाचल प्रदेश में हुई tgt tet की परीक्षा की जो आंसर की है वो डिस्कस कर रहे हैं और इससे पहले हमने सिक्सटी वन से लेकर के वन फिफ्टी तक और साथ ही साथ इंग्लिश सेक्शन तीस से लेकर के साठ तक के जो प्रश्न थे वो डिस्कस कर लिए हैं। और हमारे पास यहाँ पर बी सीरीज़ का पेपर है दोस्तों, अगर आपके पास दूसरी सीरीज़ का पेपर है तो आप इनके साथ मिलान कर लीजिए। और ये हमारा आखिरी सेक्शन है, इसमें देखिए, हालांकि ये सबसे पहले पूछा गया था साइकोलॉजी का, और साइकोलॉजी सेक्शन हमेशा थोड़ा सा पेचीदा जैसा होता है जिसको समझना बहुत मुश्किल तो नहीं कह सकते, लेकिन थोड़ा सा टफ होता है, इसलिए सबसे लास्ट में हमने ये वाली जो सेक्शन था इसको लाया है। तो यहाँ पर हम एक से लेकर के तीस तक जितने भी आपके साइकोलॉजी से रिलेटेड प्रश्न थे उनको लेके आए हैं। तो अगर आपने पहले के अगर वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप उनको भी देख सकते हैं, हमने वो भी आपको इससे पहले प्रोवाइड करवा दी हैं। तो दोस्तों, अगर इन प्रश्नों में कुछ एक गलती हो गई हो तो आप वो भी हमें कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, क्योंकि ये हमारे निजी प्रयास हैं और इसमें संभावना हो सकती है कि थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, तो आप वो भी कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं ताकि हर एक विद्यार्थी तक सही जानकारी पहुँच सके और वे अपना मूल्यांकन सही तरीके से कर सकें। तो चलिए बिना देर किए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। और सबसे पहले देख लेते हैं हम यहाँ पर क्या पूछा गया। देखिए, हम प्रायोगिक विधि में अध्ययन करते हैं। तो देखिए, इसका जो सही आंसर होना चाहिए था वो होना चाहिए था विकल्प नंबर दो, कार्य और कारण संबंध का। तो सही उत्तर होगा इसका विकल्प नंबर दो, सी बी सॉरी। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, प्रश्न नंबर दो, प्रबलन एक प्रकार का। तो ये क्या है आपका, देखिए विकल्प नंबर ए इसका सही होना चाहिए था। एक घटना है जो कि एक अनुक्रिया को मजबूत बनाती है और उसकी दर बढ़ाती है। चलिए प्रश्न नंबर तीन है देखिए, पियाजे ने बच्चों की स्वयं निर्देशित बात को क्या नाम दिया है? तो इन्होंने जो नाम दिया है देखिए, यह है आपका अहम केंद्रित वाक, विकल्प नंबर तीन इसका बी इसका सही उत्तर होना चाहिए था तीसरे प्रश्न का। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। शिक्षा मनोविज्ञान एक संगठित क्रमबद्ध तथ्यों का प्रक्रमण करता है जो कि किसके द्वारा समर्थित है? तो देखिए प्रश्न नंबर चार का जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर सी, मनोवैज्ञानिक नियम और सिद्धांत। चलिए अगला प्रश्न है देखिए, प्रश्न नंबर पांच, यहां पर लिखा है वाइगाट्सकी के अनुसार संज्ञानात्मक विकास किस पर निर्भर है? तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा ये होगा विकल्प नंबर सी, पांचवें का उत्तर होगा विकल्प नंबर सी, सामाजिक अंतःक्रियाओं के द्वारा। मनोविज्ञान की सर्वोत्तम व्याख्या डैश डैश और डैश डैश के वैज्ञानिक अध्ययन में की जा सकती है। तो देखिए सिक्स्थ का भी आंसर होगा विकल्प नंबर सी, व्यवहार और मानसिक प्रक्रियाएं। ठीक है, अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। यहाँ पर प्रश्न नंबर सात देखिए, पाली श्रवण के लिए जिस प्रकार अनुकपाल पाली की दृष्टि के लिए है, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर सी, कपालस्थि। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रतिवर्त अधिकतर किसके द्वारा नियंत्रित किए जाते हैं? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर डी, मेडुला के द्वारा। परिहार अधिगम का विश्लेषण यह इंगित करता है कि बहुत सी दुर्भीति अनुबंधन के द्वारा प्राप्त की जाती है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर नौ, प्रश्न नंबर नौ का जो सही उत्तर है वो होगा विकल्प नंबर ए, प्राचीन शास्त्रीय अनुबंध, क्लासिकल कंडीशनिंग।
नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं, इसके बाद दसवां है देखिए, एक मॉडल का परीक्षण करके सीखने की योग्यता अथवा बिना किसी प्रबलन के निर्देशों को प्राप्त करना क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है आपका देखिए विकल्प नंबर बी, सामाजिक अधिगम। सही उत्तर होना चाहिए इसका सामाजिक अधिगम। अनुबंधित अनुक्रिया प्रबलन हटा लेने के पश्चात समाप्त हो जाती है, यह प्रक्रिया क्या है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा ये होगा आपका विलोप, विकल्प नंबर ए। बुद्धि को इस प्रकार परिभाषित किया जा सकता है, तो बुद्धि को देखिए किस प्रकार परिभाषित किया जा सकता है, अमूर्त चिंतन और अनुभव से सीखने की योग्यता। अगला प्रश्न है यहाँ पर तेरहवां, शिक्षण निम्न क्षेत्र में श्रेष्ठता पर आधारित है। तो जो आपका शिक्षण है देखिए ये होगा आपका व्यक्तित्व पर आधारित, विकल्प नंबर डी। हरमन एबिंगहॉस ने किसके प्रायोगिक अध्ययन के तकनीकें विकसित की? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा आपका चौदह का विकल्प नंबर डी, स्मृति और विस्मृति। पूर्व संक्रियात्मक अवस्था के बालक को अन्य व्यक्ति के परिप्रेक्ष्य से समझने में कठिनाई होती है, यह जाना जाता है। तो ये होगा आपका विकल्प नंबर सी, जीववाद के रूप में जाना जाता है। अगला प्रश्न है, वह मनोवैज्ञानिक जिसने शैक्षिक मनोविज्ञान को शिक्षा के विज्ञान के रूप में परिभाषित किया है, तो इसका जो सही उत्तर होना चाहिए वो है विकल्प नंबर ए, स्किनर। वह व्यक्ति जो बुद्धि पर शोध के लिए जाना जाता है, तो बुद्धि पर शोध के लिए जो जाना जाता है देखिए इसका उत्तर होगा आपका विकल्प नंबर सत्रह का देखिए विकल्प नंबर ए हो जाएगा, लुइस मेडिसन टर्मन। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, प्रेक्षण विधि प्रयुक्त की जाती है, तो ये होगा आपका प्राकृतिक स्थिति के लिए प्रेक्षण विधि। संज्ञानात्मक मनोविज्ञान व्यक्ति का अध्ययन करता है, संज्ञानात्मक व्यक्ति का जो अध्ययन करता है देखिए यह आपका उपरोक्त में से सभी, इसमें चिंतन भी, स्मृति भाषा भी, प्रत्यक्ष कल्पना भी आ जाएगा। बीसवां प्रश्न है देखिए, प्याजे के अनुसार शैशव अवस्था क्या है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए सांवेदिक पेशीय, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा मनोसमाज का क्षेत्र है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर डी, व्यवहार की शैली। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं, शैक्षणिक मनोविज्ञान अधिगमकर्ता के व्यवहार का उसके डैश डैश के संबंध में अध्ययन करता है, तो ये होगा आपका विकल्प नंबर ए, शैक्षणिक वातावरण। ए इसका सही उत्तर होगा, शैक्षणिक वातावरण। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, संरचनावाद के विकास के लिए मुख्यतः कौन उत्तरदायी है? तो इसका सही उत्तर होगा विकल्प number C, Wilhelm Wundt. Next प्रश्न है, व्यवहार के अध्ययन के लिए अत्यधिक वैज्ञानिक और वस्तुनिष्ठ विधि कौन सी है? तो इसके लिए हो जाएगा आपका विकल्प नंबर सी, प्रायोगिक विधि। प्याजे के अनुसार शिक्षा का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो प्याजे के अनुसार जो शिक्षा का मुख्य उद्देश्य है देखिए यह विद्यार्थी को उसके पर्यावरण के साथ समायोजित करना। अगला प्रश्न है, विलोम की अवधि के पश्चात एक अनुक्रिया का अचानक उत्पन्न होना क्या कहलाता है? विलोप की अवधि के पश्चात, ठीक है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए स्वतः पुनः प्राप्ति, विकल्प नंबर डी सही उत्तर होगा। गेस्टाल्ट मनोविज्ञान के सबसे महत्वपूर्ण सदस्य हैं, तो इसमें से आपका हो जाएगा विकल्प नंबर डी, उपरोक्त में से सभी। नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं। वह प्रगतिशील शिक्षण के संस्थापक और शिक्षण के क्षेत्र में शोध का जनक जाना जाता है। तो यहाँ पर हालांकि शिक्षण के क्षेत्र में जो शोध का जनक कहा जाता है या प्रगतिशील शिक्षण के जो संस्थापक थे वो जॉन डेवी थे, तो यहाँ पर कहीं भी विकल्प में हमें नहीं दिख रहा है, तो उपरोक्त में से कोई नहीं, इसका उत्तर सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं। विचारों की अभिव्यक्ति और पूछने चिंतन के संवर्ग और सप्रत्यय है, तो इसका उत्तर होगा आपका देखिए विकल्प नंबर बी, तार्किक विचार। और आज का जो साइकोलॉजी सेक्शन का आखिरी प्रश्न है, देखिए किसी भी प्रकार के अधिगम में गेस्टाल्ट ने सबसे अधिक बल किसकी भूमिका पर दिया हुआ है, तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा देखिए ये हो जाएगा आपका पूर्व अनुभव, विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होना चाहिए। तो ये थे दोस्तों साइकोलॉजी सेक्शन के पूरे के पूरे तीस प्रश्न। अगर इन प्रश्नों में कुछ एक प्रश्न आपको डाउट लग रहा है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर वो भी बता सकते हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। I hope आप सब लोगों का पेपर अच्छा हुआ होगा। तो फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।